आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rojgar TV में स्वागत है। जो जो इस साल बीएड में एडमिशन करवाना चाहते हैं, आप लोग सभी इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बीएड में एडमिशन के टाइम आपका क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और ये जो डॉक्यूमेंट है आप कहां से बनाएंगे और किस प्रकार से बनाएंगे, हर एक चीज़ के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए एक एक करके मैं आपको बताता हूँ कि आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, आपको डॉक्यूमेंट कहाँ से बनाना है और किस प्रकार से बनाना है। तो देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि required document list for admission in BEd. आपको बीएड में एडमिशन कराने के लिए जो जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है उसका लिस्ट यहाँ पर बना हुआ है। तो देखिए एक एक करके बात करते हैं। तो पहला जो डॉक्यूमेंट है हमारे पास क्या लगेगा, सेल्फ डिक्लेरेशन डॉक्यूमेंट लगेगा, ठीक है, सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट लगेगा। इसका एफिडेविट होगा कहां से, तो नोटरी पब्लिक से, और ये आपको देना है एक सेट। फिर आगे क्या है, एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट जो कैंडिडेट एंड स्टूडेंट्स, और ये भी आपका एक सेट लगेगा। और देखिए यहाँ पर ये जो दो सर्टिफिकेट है ना, सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट और एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट, ये आपको बनाना है कोर्ट से। बात समझ में आया, कोर्ट से बनाना है। आप कोर्ट जाइए, किन्हीं को पकड़िए, ठीक है, और आपका वहां से ये चीज बन जाएगा। फिर आगे देखिए जो थर्ड नंबर में है क्या है, मेडिकल सर्टिफिकेट या फिर फिटनेस सर्टिफिकेट, जो कि आपका एक सेट चाहिए। और ये कहां से बनेगा, तो ये हॉस्पिटल से बन जाएगा। आप कोई सा भी हॉस्पिटल जाइए और वहां से हेल्थ सर्टिफिकेट या फिर फिटनेस सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, कोई टेंशन नहीं है, आप बना सकते हैं। देखिए आगे क्या है, जो फोर्थ नंबर में चाहिए हमको क्या चाहिए, मैट्रिक का मार्कशीट चाहिए और मैट्रिक का जो पासिंग सर्टिफिकेट है ये चाहिए। फिर इंटर का क्या चाहिए, इंटर का मार्कशीट चाहिए, ग्रेजुएशन का मार्कशीट चाहिए। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि पीजी किए हैं तो आप पीजी का भी मार्कशीट यहाँ पर दे दीजिए, ठीक है। फिर आपका यहाँ पर क्या लगेगा, सीएलसी या फिर डीएलसी, जो आपको ओरिजिनल देना है। देखिए ये सब जो चीज़ है ना, ये सब यहाँ पर ये सब जो चीज़ है आपको मैं आगे और बता दूंगा कि क्या क्या यहाँ पर आपका ओरिजिनल लगेगा, क्या क्या आपका यहाँ पर जेरोक्स लगेगा। तो सबसे पहले ये तो चीज़ आप जान लीजिए कि यहाँ पर ये जो आपका सीएलसी या फिर डीएलसी ये जो लगने वाला है ये आपका ओरिजिनल लगेगा। फिर यहाँ पर देखिए जो 10 नंबर में है हमारे पास, 10 नंबर में क्या है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, जो कि आपका यहाँ पर ओरिजिनल लगेगा, आपको ओरिजिनल देना है माइग्रेशन सर्टिफिकेट। और हो सके आप जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, अगर आप उसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवा रहे हैं तो आपको शायद माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी आप लोग Documents रेडी करके रख लीजिए, ठीक है। आगे देखिए आगे आपका क्या लगेगा, और ये जो सीएलसी, डीएलसी या फिर ये जो माइग्रेशन है ये आपका एक एक सेट लगेगा, ठीक है। और देखिए पासपोर्ट साइज कलर फोटो, ठीक है, पासपोर्ट साइज कलर फोटो लगेगा और यहाँ पर ये 8 पीस लगेगा। इस चीज को आप देख लीजिए, 8 पीस आपको पासपोर्ट साइज कलर फोटो देना है, ठीक है। फिर आपका आगे क्या लगेगा, आधार कार्ड, आपको आधार कार्ड का जेरोक्स देना है जो आपको एक पीस देना है। फिर रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, देखिए आपको झारखंड के जो निवासी है, ठीक है, आपको झारखंड का स्थानीय प्रमाण पत्र यानी कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट देना है। फिर आगे देखिए आपको क्या देना है, यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट देना है इफ एप्लीकेबल. अगर आपको मान के चलिए कोई छूट लेना है, अगर आप एससी से हो, एसटी से हो, ओबीसी से हो, बीसी वन, बीसी टू, आप किसी भी कास्ट से हो, अगर आपको छूट लेना है, आरक्षण लेना है, तब आप यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट दे सकते हैं। अगर आपके पास एप्लीकेबल है तो आप दीजिए, नहीं तो आप नहीं भी दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको इनकम सर्टिफिकेट देना है, किनको किनको, एससी, एसटी और ओबीसी, क्योंकि यहाँ पर भी आपको स्कॉलरशिप दिया जाता है और लगभग लगभग अप्रॉक्स थर्टी एट, थर्टी एट के यानी कि अड़तीस हजार के आसपास यहाँ पर स्कॉलरशिप दिया जाता है। आगे देखिए क्या है, जिस टाइम आप फॉर्म को भरे थे यानी जिस टाइम आपने रजिस्ट्रेशन करवाया था, ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या है कि J C E C E B applied form या फिर जो आपने रजिस्ट्रेशन कराया था वो फॉर्म आपको यहाँ पर देना है, जो कि आपका यहाँ पर एक पीस मांगा गया है, ठीक है। J C E C E B seat allotment letter, देखिए यहाँ पर सीट अलॉटमेंट लेटर आपका 25 तारीख को जारी होगा, उसको आपको डाउनलोड करना है और वो चीज़ भी आपको देना है, ठीक है। और सबको क्या करना है, देखिए जो ओरिजिनल मांगा गया है, जिसमें आपका ओरिजिनल लिखा गया है उसमें तो आपको ओरिजिनल ही देना है, और जिसमें आपका ओरिजिनल नहीं देना है उसको आपको जेरोक्स देना है। और यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है, क्या लिखा गया है कि xerox document must be self attested, और सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। जो भी आप जेरोक्स कराएंगे, जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स रहेगा, नीचे आपका साइन होना चाहिए, जो भी आपका नाम रहेगा, आप जिस प्रकार से साइन करते हैं उसी प्रकार से नीचे आप लोग साइन कर दीजिएगा, ठीक है। और हो सके तो यहाँ पर आप लोग डेट भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर साइन करना कंपलसरी है, ठीक है। फिर आगे क्या है कि xerox documents must be verified with original, clear है। तो ये सब चीज आपका मांगा गया है और ये सारा Documents देखिए लगभग लगभग Documents तो आपके पास है। बात रहा ये तीन Documents का, तो ये जो पहला और दूसरा डॉक्यूमेंट है ये तो आप कोर्ट से बनवा लेंगे, और ये जो थर्ड वाला है इसको आप मतलब किसी भी हॉस्पिटल से बनवा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और इसी प्रकार का वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल का आइकन को प्रेस कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।